हेलो गाइज, विलकम बैक टो माई चैनल, तो आज हम लोग एक बहुत ही ब्यूटिफुल केक सीखते हैं, जो के मदर्स डेज स्पिशल केक होगा, तो ये केक हम लोग हमारे ममीज के लिए बनाएंगे, तो आप लोग स्टेप बाइ स्टेप केक देखें, केक का पूरा वीडि केक होगा, थीक है, बने रहे हैं वीडियो के इंट तक, तो देखते हैं ये स्टेप बाइ स्टेप केक, ठीक है, तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं, यहां पर मैंने रिगुलर ली जैसा बनिला स्पॉंज है, बनिला स्पॉंज बन केजी ले लिया है, यहां पर देख सकते हैं, मैं यह थी लियर बनाऊँगा और थोड़ा थिक लेयर बनाऊँगा, इसमें यानि के थोड़ा सा हाइट आना चाहिए कि हमारा एक केक का स्पॉंज यानि के थोड़ा कम था ना, इसलिए मैंने यहां पर वन स्पॉंज में टूटू लियर दिया है, तो यहा यहां पर एक स्टाबरी फलेवर ले ले लेंगे, जो के बहुत ही अच्छा फलेवर है, यह भी स्टाबरी फलेवर, बहुत ही टेस्टी यमी फलेवर है, तो आप लोग देख सकते हैं, यहां पर मैंने मिल्कप्र जूज लिया थोड़ा मिल्कमेड आट गया था, उसी के अं सकते हैं तो ठीकिए तो यह मैंने 3 सपोंश लेएर बी अच्छे से मैं यहां पर सब्सक्राइब करा दिया है तो भी हम लोग यहां पर एड़ करेंगे इसके अंदर फ्रेश क्रीम और रिचड़ क्रीम जो भी आपके पास होगा वह आप लोग इसके अंदर और एड़ कर सकते हो ठीक है तो इसके अंदर भी इसे अच्छे से लेवल हम सेट करेंगे देखें आप लोग स्प्रेड करूंगा यहां पर में दोड़ा अच्छा क्रीम में भी मालस डाल रहा हूं एड़ कर रहा हूं ग्रश जो स्टाबरी क्रश होता है वह वाला ताकि यह अ मैं इसे टेबल पर या फिर कोई बॉल पर नहीं मिक्स कर रहा हूं डारेक्ली स्पॉंज लेयरिंग में मिक्स कर रहा हूं आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा माला सार्ट करके मैंने क्रीम को अच्छे से मिक्स किया है आप लोग देख रहे हैं यहां पर कहीं भी क्रीम य मेरा यहां पर फिल्ंग हो चुका है देख सकते हैं आप लोग यहां पर और लेयर नरियर साप परफेक्शन में किये हम लोग यहां पर देख सकते हैं जैसे आपको कटिंग मताया था हुआ ही तो मेरा केक अच्छे से डी फिरिज में सेट होने के लिए रख दूगा मैं हाथ से प्रेस किया तो थोड़ा तो हम अभी यहां पर की की आइसिंग करेंगे जिसे का आप लोग यहां पर देख सकते हैं थोड़ा सा यलो ड्रॉब्स डाला हूं मैं यहां पर रिच क्रीम में तो थोड़ा एक वाइट क् के पूरा वीडियो तो यहां पर मेरा केक डिफ्रेंज में सेट होंके आ चुका है रहाँ देख सकते हैं आप लोग यहां पर कितना ब्यूडिफल कर दिखांग और filling भी किया हूं ठीक है तो यहां पर मुझे sides fit से cut करने की जरूरत नहीं पड़ी आप लोग देख सकते हैं यहां पर direct मैं यहां पर icing कर रहा हूं के की तो यहां पर first में ऊपर के के टॉप में अच्छे से finishing ले लूँगा उसके बाद side में आप लोग देख सकते हैं यहां पर मैं फिर और extra cream add करूँगा ताकि यह खाली cream cake है इसके side वगरा में कुछ ने लगेगा तो आप थोड़ा cream की quantity थोड़ा बढ़के यहां पर रख सकते हैं जैसा हमारा normal better scorch black forest या फिर लीची कुछ भी हम लोग cake बनाएं तो side में chocolate, flex या फिर कुछ लगाते हैं न तब अब less cream यहां पर side में रखेगे तो चलेगा यहां पर आप लोग अगर cream cake है कुछ designer cake है तो थोड़ा सा cream यहां पर quantity बढ़ा के रख सकते हैं आप लोग तो आप cake का look अच्छे साइगा ठीक है फ्रेंट्स आप लोग देख सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया था cake की finishing यहां पर अच्छे से लानी होगी थोड़ी सी तो cream quantity मैंने थोड़े बढ़ के लिए ठीक है यहां पर आप लोग देख सकते हैं अभी आपर मैं ट्राइग कर रहा हूं finishing आने के लिए यह very simple and very easy cake है आपको बहुत ही simple and easy में बन जाएगा अगर आप लोग कभी भी घर में या फिर कहीं भी आप लोग ट्राय करके देखना चाहरे तो ठीक है तो इसे side में थोड़ा सा design जैसे regular fancy design में भी जैसा आता है normal design वाला वाला design में यहां बता रहा हूं नाइ तो flower वाला बनाएंगे ना हम लोग dotting वाला flower nozzle के help से तो उसके लिए मैं यहां पर cream mix कर रहा हूं आप लोग देख सकते हैं थोड़ा pink color में क्रीम में मैं थोड़ा सा pink color add किया हूं अगर यह आपको light देख रहा है तो थोड़ा सा और और भी आप यहां पर add कर सकते हूं आपक तो एक look आए गा मतलब दूर सी catchy you got, eye catchy you gotta, खाप लोग देख सकते हैं यह वाले nozzle में जिससे balloon nozzle होता है न वह बाले nozzle में यहांपर मैं इस cream को fill कर रहा हूं पाइपिंग मैं में फिल कर रहा हूं आप लोग देख सकते हैं यहांपर ठीक है अच्छे से cream में फिल कर लोग को और लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैं यह फिनिशींग में राउंड ले melted तो नेक्स्ट हमारा फ्लावर बन जाने के बाद हम लोग इसमें गृ allora आड करेंगे, ग्रीन लीक प्सकेंट आप भी रख सकते हो यहाँ तो यहाँ पर देख सकते हो, मैं घृन में थोड़ा सा यलो कलर आड करता हूं आएक अच्छा सा साली क्रीम देसा ड़ात डोगे हो कंगा तो ग्रीन कलर आपसे बहली सीची теперь उठके आएगा मतलब एक फिनिश अच्छा लुक आएगा उसका ग्रीन कलर का ठीक है अधर्वाइस आप डार्क भी कर सकते हो तो कभी भी मैं यहां पर में को यह वाल अच्छा दिखता है तो यहां भर में थोड़ा सा यलो कलर आड कर लेता हूं कभी ठीक है तो आप लोग द इसका नॉजल भी आता है ठीक है मैं यहां पर आपको बता रहा हूं यह लीफ के लिए पत्ते के लिए मैंने जैसे कट किया था आप लोग देखे आना वैसा अगर आप कट को रहें तो यह डारेकली बटर पेपर चाहिए आपको लीफ बनके आ जाएगा ठीक है तो आप यह लोगा रहा है मतलब ग्रीन लीफ एड कर देने के बाद यह एक इदम फ्लावर जैसा ही दिख रहा है रोस फ्लावर थी यह में राउंड वाला फ्लावर थी तो देख सकते हैं यहां पर हमारा यह ग्रीन वाला भी कंप्लीट हो चुका है अभी यहां पर मैंने चॉकलेट ज करेंगे मदर्स डे लिखेंगे जो भी आप राइटिंग करना चाहर हो है पी बद्द वगरा रहा वो लिख सकते तो मैं यहां पर पहले इसका एर बबुल निकाल लूँगा नाइफ में चला के देखा था मैंने यहां पर देख सकते आप लोग यह वाला हैपी मैं यहांपी कंप्लीट कर चुका हैं Mother's Day Mother लिखेंगे फिर Mother's Day देख सकते हैं आप लोग यहां पर भी एक ट्राइ कर ले रहा हूं बस मतलब जितना आप फिनिशिंग में आना चाहिए राइटिंग थोड़ा बन मैं भी यहां पर ट्राइग कर रहा हूं आप लोग देख सकते हैं ठीक है Mother's डे हो गया है हमारा मदर्स दे के लिए इस्पेशल केक अपकमिंग के लिए हम लोग यह केक बना रहे हैं हमारे मम्मी के लिए ठीक है यह वाला ब्यूटिफुल सा है यहां पर हमने राइटिंग भी कर जिया है केक में जब से उल्टा दिख रहा था आपको यहां पर अभी यह हमने पूरा साइट कर दिया है अच्छे से प्रेस करण तो यह गिर ना जाए और फिर बाहर निकल घड़ा उपर में भी जो स्मॉल साइस होता है वाला वाला बाल बल जी हम पर एड़ कर रहा हूँ है आप लोग देख सकते हैं तो फ्रेंट्स आप लोग देख सकते हैं यहां पर हमारा टोटली केक बन के रेडी हो चुका है मदस डे के लिए स्पेशल केक हम नहीं हमारे ममी के लिए बनाए आप लोग वीडियो पसंद आया पसंद आया तो लाइक कमेंट शेर जरूर की दिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर आप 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 आप